Welcome to maths junction. आज का टॉपिक है plotting of coordinates. Last video में हमने किया था कि कार्टेशियन प्लेन क्या होता है, उसके अंदर quadrants कितने होते हैं, हर एक क्वाड्रेंट का क्या साइन होता है। तो आज हम इन्हीं Co-ordinates को प्लॉट करेंगे। तो एक तरह से छोटा सा रिकैप लेते हैं। Co-ordinates बेसिकली हमारे दो वैल्यू से बनते हैं, x कॉमा वाई। पहले x लिखा जाता है जिसका दूसरा नाम एब्सिसा भी होता है, देन हम y की वैल्यू लिखते हैं जिसका नाम ऑर्डिनेट होता है, और इन दोनों को बनाकर मिलता है Co-ordinates, जिसको आज हम प्लॉट करना सीखेंगे। तो जिस तरह से सबसे पहले एक हम कार्टेशियन प्लेन बना ले, तो ये मेरा कार्टेशियन प्लेन है, मेरा x, x डैश और y की values y, y dash, dash का मतलब आपका नेगेटिव होता है, और ये मेरा रहा ओरिजिन। तो अगर मैं कुछ पॉइंट्स ले लूं, फॉर एग्जांपल मैंने कुछ पॉइंट्स लिए two comma three B, four comma minus two C, minus two three D, minus two minus one E, zero comma four and F, minus four comma zero. ये कुछ मैंने Co-ordinates लिए और मैं इनको प्लॉट करूंगी। हद से हद मेरा नंबर फोर जा रहा है तो मैं फोर का कार्टेशियन प्लेन बनाऊंगी। One two three four, minus one, minus two, minus three, minus four, again one two three four and here minus one, minus two, minus three, minus four. सबसे पहले आता है आपके पास टू कॉमा थ्री। अगर मुझे ये प्लॉट करना है तो यहाँ पर x मेरा टू है, y मेरा थ्री है। इसको करने के दो तरीके हैं। स्टार्टिंग में हम जनरली लाइंस बनाते हैं और इंटरसेक्शन पॉइंट को हम उसका नाम दे देते हैं। क्या कह रही हूं मैं, x की वैल्यू टू है, ये रहा टू, x पर टू ये है, तो यहां पर मैंने एक सीधी लाइन लगा दी अंदाजे से, और मेरा y कितना है थ्री, y पर थ्री क्या है ये रहा, तो मैंने इसके ऊपर लाइन लगा दी। तो ये जो पॉइंट आया है ये मेरा टू कॉमा थ्री है। एक तो ये तरीका है करने का। दूसरा तरीका क्या है कि अगर मुझे four comma minus two plot करना है without making all these line, ताकि कंफ्यूजन ना क्रिएट हो, तो मैंने क्या किया, फोर, एक्स फोर है ये रहा, यहां पर आ जाओ। अब थोड़ा सा ना हम स्टेप वाइज करेंगे। फोर यहां पर है हमारा, तो हमने यहां नहीं गए, और y कितना है माइनस टू, y माइनस टू नीचे है ऊपर नहीं है, तो मैंने दो स्टेप नीचे आई, वन टू, तो मैं यानी कि यहां पर पहुंच गई। ये मेरा आ गया फोर कॉमा माइनस टू। पहले दोबारा से देखो, x मेरा फोर है तो मैं फोर यहां पर पहुंच गई, x पर माइनस में नहीं गई। देन मेरा y माइनस टू था, माइनस टू यानी दो कदम नीचे आना, ऊपर नहीं जाना, तो ये मेरा आ गया पॉइंट। अब पॉइंट को डिनोट करने के लिए आपको क्या करना होता है, उस पॉइंट पर आपने डॉट लगाई और उसको एक सर्कल में डाल दिया ताकि ये बताने के लिए कि ये मेरा पॉइंट है। आपकी मर्जी है, आप कोऑर्डिनेट का नंबर भी लिख सकते हो या उस कोऑर्डिनेट को जो आपने अल्फाबेट दिया है वो भी लिख सकते हो, बट यस ये लिखना जरूरी है कि आपने कौन सा पॉइंट कहाँ बनाया है। अब देखो जैसे सेकंड नेक्स्ट आता है माइनस टू कॉमा थ्री, आप हमेशा यहीं खड़े रहो। माइनस टू यानी कि दो कदम इधर माइनस टू, Y क्या है? थ्री, यानी पॉजिटिव ऑफ थ्री, यानी कि ऊपर जाएंगे, वन टू थ्री, यानी कि आप यहां पर आ गए। इसका नाम क्या है? सी। दोबारा देखो, माइनस टू था, जीरो, एक्स हमारा माइनस टू था तो एक्स माइनस टू ये रहा। अब मुद्दा आता ऊपर जाना है या नीचे जाना है। वाई क्या है मेरा? थ्री, यानी कि ऊपर जाना है, वन टू थ्री, मैं यहां पहुंच गई। नेक्स्ट देखो minus two, x minus two है, माइनस टू कहाँ है एक्स, ये रहा। माइनस वन यानी कि नीचे आना है, माइनस वन एक कदम नीचे, ये मेरा डी पॉइंट है। ये है सिंपल plotting. बट कुछ ऐसा आ जाए कि ई है जीरो कॉमा फोर, जीरो यानी कि एक्स दे ही नहीं रखा, हम यहीं रुक गए, एक्स ना तो यहां गए ना यहां गए, हम यहीं रुक गए। वाई कितना है? फोर, मतलब चार कदम ऊपर जाना है, वाई फोर ये रहा, मतलब यहां यहां नहीं जाना, सीधा उस एक्सिस पर ही जाना है। ये मेरा ई पॉइंट है। एफ क्या है? Minus four comma zero, F क्या है? माइनस फोर, माइनस फोर ये रहा। अब ना तो ऊपर ना तो नीचे, वहीं रुक गए क्योंकि वाई की वैल्यू दे ही नहीं रखी, जीरो दे रखा है, तो ये मेरा पॉइंट आ गया एफ। अब इसी के ऊपर मैं अगर quadrants का पूछूं तो अगर आप यहां देखो, अगर मैं पूछूं कि what is the coordinate, what is the quadrant of E without actual plotting it, तो अगर आप देखो एक्स की वैल्यू दे ही नहीं रखी इसके अंदर, ये वाई के ऊपर लाई कर रहा है, तो ये किसी क्वाड्रेंट में लाई नहीं कर रहा है, ये वाई एक्सिस पर लाई कर रहा है क्योंकि एक्स हमारा दे नहीं रखा, जीरो दे रखा है। Similarly where will F lie, तो एफ पे वाई की वैल्यू दे ही नहीं रखी, मतलब ये किसी क्वाड्रेंट का हिस्सा नहीं है, ये एक्सिस का हिस्सा है, ये एक्स एक्सिस के ऊपर लाई कर रहा है, ठीक है ना। तो यानी कि देख भी सकते हो आप, एफ आपका एक्स एक्सिस के ऊपर लाई कर रहा है, ऊपर नीचे नहीं जाना, और बहुत ध्यान से उसी के ऊपर प्लॉट करके एफ लिखना है। यानी कि दो तरीके, आप लाइंस की भी हेल्प ले सकते हो और बहुत सारे Co-ordinates गिवन है तो आप डायरेक्टली भी कर सकते हो। It's a very simple thing, like पहले टू दे रखा है, वन एंड टू, टू पर आ गए, then he has given three, three यानी ऊपर जाना है, थ्री पॉजिटिव ऊपर है ना, वन टू थ्री, अब यहां पर पहुंच गए, ये आपका ए पॉइंट है। अगर माइनस थ्री होता तो हम वन टू थ्री यहां पहुंच जाते, ठीक है ना। तो इसे कहते हैं plotting ऑफ द Co-ordinates.